नमस्कार, आज सबसे पहले आपको सावधान करने वाली खबर। साइबर ठगी का धंधा अब जानलेवा हो गया है। आगरा में साइबर ठगों ने पुलिस इंस्पेक्टर बनकर एक महिला को फोन किया, बताया कि बेटी सेक्स रैकेट में फंस गई है, बदनामी से बचना चाहती हो तो एक लाख रुपए ट्रांसफर कर दो। महिला डर गई, एक लाख रुपए देने को तैयार हो गई, लेकिन डर इतना गई थी कि उसे हार्ट अटैक हो गया,उसकी जान चली गई। बाद में पता चला कि पुलिस फर्जी थी और बेटी के पकड़े जाने की खबर भी झूठ थी। बेटी कॉलेज से लौटी तो मां की लाश घर में थी। इस तरह के एक नहीं कई केसेस सामने आए हैं। कभी बेटी के सेक्स रैकेट में पकड़े जाने की खबर दी जाती है, कभी बेटे को रेप के इल्जाम में पकड़े जाने की बात कही जाती है, रोते हुए बेटे से बात करने को कहा जाता है, कभी ड्रग्स के पार्सल के पकड़े जाने का दावा किया जाता है, कभी मनी लॉन्ड्रिंग के इल्जाम का वारंट दिखाया जाता है। वीडियो कॉल पर फर्जी पुलिस वाले होते हैं, नकली थाना होता है, नकली अदालत बैठती है, ठग फर्जी जज और वकील तक बैठा देते हैं। वहीं निकल जाता है, वहीं ऑर्डर निकल जाता है और वहीं जमानत पर बहस भी हो जाती है और जमानत की रकम भी तय हो जाती है। अगर वक्त पर समझ गए तो ठीक, वरना करोड़ों रुपए ठग लिए जाते हैं। जो ज्यादा डर गया उसकी जान तक चली जाती है। ऐसे दर्जनों केसेस रोज सामने आ रहे हैं। ये ठग अक्सर बुजुर्गों को निशाना बनाते हैं, महिलाओं को फोन करके बच्चों के बारे में कोई बुरी खबर देते हैं। पढ़े लिखे लोग भी इन ठगों के चक्कर में फंस रहे हैं, इसलिए सावधान रहना जरूरी है, जागरूक रहना जरूरी है। आज हमारे पास ऐसे कई केसेस हैं जिनकी डिटेल हम आपको देंगे। भुक्त भोगियों का दर्द आप देखेंगे तो आप भी हैरान हो जाएंगे। हो सकता है आप में से बहुत से लोगों के पास भी इस किस्म के फॉल्स कॉल्स आए हों, लेकिन इस तरह की मुसीबत से बचने के लिए आपको क्या करना है, पुलिस अफसर और साइबर एक्सपर्ट्स क्या कहते हैं, यह मैं आपको बताऊंगा Aaj Ki Baat में। सबसे पहले बात करते हैं आगरा के एक रोंगटे खड़े कर देने वाले केस की, जिसमें एक बेकसूर महिला की जान चली गई। आगरा में व्हाट्सएप पर फेक कॉल करके दी गई धमकी से एक महिला इस कदर खौफजदा हो गई, पैनिक में आ गई कि उन्हें दिल का दौरा पड़ गया, उनकी जान चली गई। यह घटना आगरा के शाहगंज अलबतिया मोहल्ले की है। यहां की रहने वाली school teacher Malti Verma digital arrest के इस कॉल के झांसे में फंस गई। असल में हुआ यह कि मालती वर्मा सोमवार को स्कूल में ड्यूटी पर थी। दोपहर को करीब 12 बजे उनके मोबाइल व्हाट्सएप मोबाइल पर व्हाट्सएप की एक कॉल आई। यह कॉल पाकिस्तान के आईएसडी कोड वाले नंबर से आई थी। कॉल करने वाले अपराधी ने मालती वर्मा से कहा कि उनकी बेटी एक सेक्स रैकेट में पकड़ी गई है और अब अगर वो अपनी बेटी को इस मुसीबत से छुड़ाना चाहती हैं तो फौरन एक लाख रुपए एक मोबाइल नंबर से जुड़े बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करें।
मालती वर्मा अभी संभल भी नहीं पाई थी कि फिर एक नए नंबर से कॉल आ गई। कॉल करने वाले ने उन्हें फिर डराया, बेटी का नाम लेकर धमकाया। चूँकि कॉल करने वाले नंबर पर जो प्रोफाइल पिक्चर लगी हुई थी उसमें दिख रहे शख्स ने पुलिस की वर्दी पहन रखी थी, इसलिए मालती वर्मा को उसकी बात पर यकीन हो गया कि उनकी बेटी वाकई ऐसी किसी मुसीबत में फंस गई है। कॉल करने वाला साइबर फ्रॉड उन्हें बार बार फोन करने लगा। उसने मालती वर्मा को संभलने का जरा भी मौका नहीं दिया। कहता रहा कि वो व्हाट्सएप कॉल डिस्कनेक्ट ना करें क्योंकि पुलिस ने उनको भी डिजिटली अरेस्ट कर लिया है। अब मामला बेटी का था, इसलिए मालती ने स्कूल में किसी को नहीं बताया। मालती ने कॉलर से कहा कि उन्हें पैसे ऑनलाइन ट्रांसफर करना नहीं आता, तो उन्हें घर पर अपने हस्बैंड या फिर बेटे से बात करने की मोहलत दी जाए। मालती वर्मा ने पहले अपने हस्बैंड को कॉल किया, हस्बैंड ने फोन उठाया नहीं। फिर उन्होंने अपने बेटे को कॉल करके फौरन एक नंबर पर एक लाख रुपए ट्रांसफर करने के लिए कहा। पहले उन्होंने बेटे को इसकी वजह नहीं बताई क्योंकि बेटी के सेक्स रैकेट में पकड़े जाने की बात सुनकर वो खुद शर्मिंदा हो गई थी। लेकिन जब बेटे ने जोर देकर पूछा तो मालती वर्मा ने उसे पूरी बात बताई। तब बेटे ने उनसे वो फोन नंबर मांगे जिससे उन्हें फोन आ रहे थे। एक नंबर पाकिस्तान का था, दूसरे नंबर को चेक किया तो वो वेस्ट बंगाल का निकला। मालती वर्मा के बेटे ने अपनी बहन से बात की। बहन कॉलेज में थी, बिल्कुल ठीक ठाक। बेटे ने मालती को पूरी बात बताई, समझाया कि वो चिंता ना करें, कोई उन्हें ठगने की कोशिश कर रहा है, ये साइबर क्राइम का मामला है। अब कॉल आए तो बात ना करें, कॉल डिस्कनेक्ट कर दें। मालती वर्मा ने व्हाट्सएप कॉल तो डिस्कनेक्ट कर दी, लेकिन तब तक उनका बीपी बढ़ चुका था। वो फौरन स्कूल से घर लौटी, लेकिन घर पहुँचते ही उनकी हालत और तबीयत बिगड़ गई। घर वाले जब तक उन्हें अस्पताल लेकर के पहुँचे तब तक हार्ट अटैक से मालती वर्मा की मौत हो चुकी थी।
जब मम्मी स्कूल में थी तो 12 बजे उनके पास एक कॉल आया कि मैं इंस्पेक्टर पी विजय कुमार बोल रहा हूँ और आपकी जो बेटी है वो एक सेक्स रैकेट में फंस गई है और अगर आप उसे बिना किसी बेइज्जती के, बिना किसी उसके अगर आप उसे छुड़वाना चाहते हैं तो मैं आपको एक नंबर दे रहा हूँ, उस नंबर पे आप बात कीजिए और तुरंत एक लाख रुपए पंद्रह मिनट के अंदर तुरंत की तुरंत ट्रांसफ़र कीजिए, फ़ोन आपको काटना नहीं है। तो उसके बाद मम्मी ने तुरंत मुझे कॉल किया कि बेटा एक काम करो, घर में से एक लाख रुपए निकालो और मैं आपको नंबर देती हूँ, उस नंबर पे आप पैसे दे दीजिए। तो मम्मी ने समझाने के बाद मुझे बताया कि जो आपकी छोटी सिस्टर है उसको एक सेक्स रैकेट में पकड़ लिया गया है और पुलिस वाले बोल रहे हैं कि एक लाख रुपए दे दो तो बिना किसी बेइज्जती के आपकी लड़की आपके घर पर आ जाएगी। मम्मी ने मुझे व्हाट्सअप से वो नंबर दिए, जैसे ही वो मैंने नंबर देखे प्लस नाइन टू करके तो मैं समझ गया कि ये फ्रॉड कॉल है। मैंने मम्मी को बार बार समझाया, मैंने मम्मी को बताया कि मम्मी क्या कहते हैं ये फ्रॉड कॉल है, आप परेशान मत होइए। पाकिस्तान वाले नंबर पे मैंने कॉल नहीं किया क्योंकि मैं समझ गया था ये फ्रॉड कॉल है। लेकिन हाँ, मैंने जो वेस्ट बंगाल का नंबर जब मैंने ट्रू कॉलर पर चेक किया तो वेस्ट बंगाल का जब वो नंबर दिखाया तो मैंने जब उस पर कॉल किया तो मैंने समझ गया। फिर मैंने उन्हें थोड़ा सा हड़काना स्टार्ट किया, सुनाना स्टार्ट किया, तो विद इन पंद्रह बीस सेकंड के अंदर उन्होंने फिर वो कॉल काट दी। इतना पैनिक कर गई थी मम्मी, मेरी मम्मी अट्ठावन साल की हैं, एजेड थी, तो इतना पैनिक कर गई कि मम्मी की वहीं से तबीयत स्टार्ट हो गई, तबीयत ख़राब होना स्टार्ट हो गई। मैंने अपनी बहन को वीडियो कॉलिंग करी, वो तुरंत कॉलेज में निकली। कॉलेज में मैंने उससे बात करी, फिर मैंने मम्मी को समझाया कि मम्मी ऐसी कोई भी बात नहीं है, सब कुछ बिल्कुल सही है, ऐसी कोई दिक्कत लेने वाली बात नहीं है। लेकिन मम्मी इतना पैनिक हो गई कि मम्मी स्कूल से आई और तकरीबन आधा घंटे के अंदर मम्मी की डेथ हो गई।
जब मालती वर्मा घर लौटी तो उनकी बहू रेखा घर में अकेली थी। घर पहुंचते ही मालती वर्मा ने पैनिक अटैक की शिकायत की, कहा उनके सीने में दर्द हो रहा है और बताते बताते वो अचेत होकर गिर गई गिर गई। बहू ने पास पड़ोस के लोगों को इकट्ठा किया, तब तक बेटा भी आ गया। मालती वर्मा को अस्पताल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टर्स ने उन्हें ब्रॉट डेड डिक्लेयर कर दिया।
जैसे वो घर पे आई तो बोली कि ये कंधों में दर्द हो रहा है, मेरी ये पॉइंट ना गैस सी बन रही मेरी। तो मैंने कहा कि अच्छा गैस सी बनी, तो उन्होंने कपड़े चेंज किए अपने, कपड़े चेंज करने इनो वगैरह कोल्ड ड्रिंक वगैरह गैस की वजह से हमने गैस निकल जाएगी, तो बोली फिर भी और दर्द बंद नहीं हुआ उनके। तो पौने चार बजे के संग वो मेरे ससुर से बोलती हैं कि मुझे तो हॉस्पिटल ले चल, मेरी ज़्यादा तबीयत ख़राब है। तो मुझसे बोलती है रेखा रेखा, ना मम्मी पता नहीं आज तो मुझे कुछ हो रहा, आज तो मेरी ऐसा दम सी निकल रही है हाथ पैरों में से, और अब तो मुझे बचा ले। तो एक अंकल हैं पुलिस वाले, पापा ऑटो को लेने चले गए हैं और हस्बैंड मेरे लोहा मंडी चले गए किसी काम से। तो बोली उनको बुला लो कि उनकी हार्ट पर्सनैलिटी अच्छी तो मम्मी थोड़ी हैवी थी, तो उन्होंने बोला वो ही उठा सकते मुझे यहाँ से। तो मैं उनको बुलाने गेट तक गई हूँ, उसके बाद फिर यहाँ पे आई हूँ तो हाथ पैर ठंडे हुए, मुँह से झाग निकलने लगे उनके। उसके बाद फिर मैं सामने एक आंटी उनको बुलाने गई, मैंने आंटी मेरी मम्मी की तबीयत ख़राब है, प्लीज़ आप जल्दी चलो उन्हें उठवा दीजिए। फिर यहाँ दो वर्कर काम कर रहे हैं पेंट का, तो उन्हें भी कहा मैंने भैया चलो प्लीज़ भैया मेरी मम्मी की तबीयत ख़राब है, आप प्लीज़ भैया नीचे आ जाइए। तब तक पापा भी आ गए, हस्बैंड भी आ गए। उन्होंने तुरंत गाड़ी निकाल के उनको यहाँ से उठा के पंद्रह बीस लोग हो गए थे, उनकी सहायता से फिर गाड़ी में लेके अस्पताल ले गए। ये वहाँ से उन्होंने कह दिया कि वो डेथ डेथ हो गई इनकी।
मालती वर्मा के पति शिवचरण उनसे आखिरी वक्त में बात तक नहीं कर पाए, क्योंकि जब मालती ने उन्हें स्कूल से फोन किया तब वो बाथरूम में थे, जब वो घर लौटी तो हस्बैंड बाहर थे। शिवचरण ने बताया कि मालती वर्मा की सारी बात बेटे से हुई थी, बेटे ने उन्हें समझा भी दिया था, लेकिन बेटी के बारे में ऐसी बातें सुनकर वो इतना घबरा गई कि उन्हें हार्ट अटैक हो गया।
मेरे पास करीब सवा बारह बजे फ़ोन आया था, तो उन्होंने फ़ोन मुझे किया, लेकिन मैंने फ़ोन उठा नहीं पाया। उठाने के बाद उन्होंने तुरंत जो है लड़के को फ़ोन किया। सारी बातें उसी से हुई थी। मुझे तो बाद में मालूम पड़ी कि वो इस तरीके से उनकी तबीयत ख़राब हो गई है और वहाँ पर <clears throat> स्कूल में अकेली थी, कोई आपस में बात को करने वाला भी नहीं था, इसलिए वो ज़्यादा घबरा गई। घर पे जब आई थी तब एकदम घबराई हुई थी और उनके घबराने की स्थिति ऐसी थी कि मेरे छाती में जलन हो रही है, मेरे गैस बन रही है, मेरे पैर दबाओ, मेरे ये करिए, मेरे रीढ़ की हड्डी दबाओ। लेकिन सब कुछ करने के बावजूद भी वो होश में नहीं आई और जान गंवा बैठी।
अपनी वाइफ के इस तरह अचानक दुनिया से विदा होने से शिवचरण सदमे में है। मालती वर्मा के पति ने कहा कि वो 30 सितंबर को ही प्राइवेट जॉब से रिटायर हुए थे और सोचा था कि अब घर में पत्नी के साथ वक्त बिताएँगे, क्योंकि प्राइवेट नौकरी में जिंदगी बीत गई, परिवार के साथ वक्त बिताने का मौका नहीं मिला। मगर बदकिस्मती से उनकी रिटायरमेंट के दिन ही वाइफ की डेथ हो गई। अब उनको याद करते वक्त शिवचरण इमोशनल हो जाते हैं, आँखों में आँसू आ जाते हैं। शिवचरण कहते हैं कि दो बेटियों की शादी करनी है, कैसे होगी समझ में नहीं आ रहा, क्योंकि सब कुछ तो वाइफ करती थी, वो तो बस नौकरी करते थे।
तीस तारीख को सितंबर में रिटायर हुए थे। हमने सोचा था दोनों जने अब साथ साथ रहेंगे। वो तो ऑन ड्यूटी में थी, लेकिन अपने शाम सुबह तो अपने बतलाएंगे, बैठेंगे। लेकिन उसी दिन वो मुझे छोड़ के चली गई। मुझे इतना दुख हुआ सब, मैं कैसे मेरा जीवन कटेगा, किससे बात करूंगा। दो बेटियां हैं शादी के लिए मेरे पास, दोनों बेटियों का महिला होती है तो महिला अपने तरीके से सब कर लेती है। मैं क्योंकि मैं इस समाज में भी नहीं रहा, बिल्कुल नौकरी में ही लगा रहा। समाज से भी मेरी इतनी वो नहीं है कि मैं समाज से भी जुड़ा रहा, जुड़ा हुआ हूँ। <clears throat> मैं बहुत इस समय दुखी हूँ, सब मेरी जान चली गई मेरी मैडम, मैडम की। मैं यही कहूँगा साहब के।
इस घटना के दो दिन बाद मालती वर्मा के बेटे ने आगरा पुलिस को पूरी घटना की कंप्लेंट दी, अपनी मां की मौत के जिम्मेदार लोगों के खिलाफ कार्रवाई की मांग की। अब पुलिस उन फोन नंबर्स के जरिए साइबर अपराधियों तक पहुँचने की कोशिश कर रही है। हाल के दिनों में Digital arrest की ऐसी कई शिकायतें और आई हैं, जिसमें पाकिस्तान के नंबर वाले व्हाट्सएप कॉल करके लोगों से पैसे ऐंठे गए। पिछले छह महीने में उत्तर प्रदेश में Digital arrest के उन्नीस हजार से ज्यादा मामले सामने आए। ठगों ने लोगों को डरा धमकाकर लगभग डेढ़ सौ करोड़ रुपए लूट लिए और अब आगरा में यह दर्दनाक वारदात हो गई।
Digital arrest के शिकार लोग अक्सर डिप्रेशन या सदमे में चले जाते हैं। शर्म के मारे किसी से अपनी तकलीफ शेयर तक नहीं करते। डॉक्टर, इंजीनियर, टीचर, तमाम पढ़े लिखे लोग भी इस धोखाधड़ी के शिकार हुए। असल में लोग इन साइबर ठगों के जाल में इसलिए फंस जाते हैं क्योंकि कॉल करने वाले पुलिस की वर्दी पहनकर बात करते हैं, धमकाते हैं, पुलिसिया अकड़ दिखाते हैं, लोगों को घर में ही Digital arrest बता देते हैं, हर वक्त कैमरे के सामने रहने को मजबूर करते हैं और फिर धमकी देकर पैसे वसूले जाते हैं। अक्सर किसी परिजन के सीरियस केस में फंसने का डर दिखाया जाता है और Digital arrest का धोखा दिया जाता है। आगरा के एसीपी मयंक तिवारी ने बताया कि अब तो Cyber Fraud आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का भी इस्तेमाल करते हैं लोगों से वसूली करने के लिए। एसीपी मयंक तिवारी ने कहा कि ऐसी कोई कॉल आने पर सबसे पहले लोगों को पुलिस को खबर देनी चाहिए, फिर जिस परिजन के बारे में डराया जा रहा है उससे बात करें और पैसे तो कतई ना दें।
जो कॉल्स आते हैं वो पेरेंट्स को आते हैं या फिर ओल्ड एज पेरेंट्स को आते हैं या एल्डरली पीपल होते हैं उनको आते हैं। आजकल एआई टेक्निक का इस्तेमाल बहुत होता है। जैसे हम लोग क्या करते हैं, फेसबुक और इंस्टाग्राम है, इस पर हम लोग अपनी वॉइस अपलोड कर देते हैं, कभी सिंगिंग करते हुए, कभी नॉर्मली वॉइस अपलोड करते हैं। तो बेसिकली हैकर्स क्या करते हैं, उनकी टेक्निक ये होती है, उस आवाज़ को निकाल लेते हैं और सिम वही आवाज़ हम क्रिएट कर लेते हैं। जैसे कभी आपको कॉल आया, बोले आ, कहते हैं कि मैं आपके बेटे से बात कराता हूँ, वही एआई टेक्निक यूज़ करके आपके बेटे की वॉइस सेम निकलती है, जो चीखता चिल्लाता है, बोलता है पापा मुझे बचाओ, मम्मी मुझे बचाओ। ऐसी जब आवाज़ आदमी सुनता है तो डेफिनेटली उसके अंदर एक पैनिक क्रिएट हो जाता है, परेशान हो जाता है और ऐसी स्थिति में वो कुछ भी करने के लिए तैयार हो जाता है। कई सारे तो ऐसे केसेस भी देखे गए जहाँ पे उन्होंने एक हेफ्टी अमाउंट ट्रांसफ़र भी कर दिया, because her parents के लिए उनके फैमिली बहुत इंपॉर्टेंट होती है और ये चीज़ें ऐसी होती रहती हैं। तो सबसे पहले ये है कि सबसे पहले ऐसा अगर केस आए तो आप पुलिस को इन्फॉर्म करें और एक बार ज़रूर कंफर्मेशन करें अपने घर वालों से कि ऐसी चीज़ें हैं कि नहीं, आप कहाँ पे हैं, क्योंकि आपका सिर्फ डर का फ़ायदा उठा के आपसे एक्सटॉर्शन भी किया जा रहा है, आपको पैनिक में लाया जा रहा है, जिससे आपने अभी देखा कि जैसे एक लॉस हुआ, एक फैमिली को लॉस हुआ, ऐसे लॉसेज ना हो तो सबसे पहले कंफर्मेशन करें, पुलिस को इन्फॉर्म तुरंत करें ताकि हम लोग उस पर कार्रवाई कर सकें और ऐसी चीज़ों को रोका जा सके।
आगरा के एसीपी मयंक तिवारी ने जो सुझाव दिए उन पर अमल करने की वजह से मेरठ की एक फैमिली ऐसे ही Cyber Fraud का शिकार होने से बच गई। मेरठ की सरिता जैन को पाकिस्तान के आईएसडी कोड वाले नंबर से कॉल आई। कॉल करने वाले ने भी अपनी प्रोफाइल पिक्चर में एक पुलिस वाले की वर्दी वाली फोटो लगा रखी थी। उसने सरिता जैन से बड़े रौबदार अंदाज में कहा कि उनके बेटे को एक नाबालिग लड़की के साथ रेप के इल्जाम में पकड़ा गया है। बेटे के दोस्त भी इस मामले में गिरफ्तार किए गए हैं। अब या तो उसको फांसी की सजा होगी या फिर उसका एनकाउंटर हो जाएगा। फिर कॉल करने वाले ने सरिता जैन से कहा कि अगर वो अपने बेटे को छुड़ाना चाहती हैं, इस केस की झंझट से बचाना चाहती हैं, तो उन्हें एक करोड़ रुपए देने होंगे। इसके बाद सरिता जैन को भरोसा दिलाने के लिए Cyber Fraud ने कहा कि अपने बेटे से बात कर लो।
दूसरी तरफ से सरिता के बेटे की आवाज में एक रोती हुई आवाज आई। उसने कहा, मां पैसा दे दो, इन लोगों को, ये लोग जो कह रहे हैं वो करो, मुझे छुड़ा लो। सरिता जैन को यकीन हो गया। उन्होंने तुरंत अपने हस्बैंड को सारी बात बताई। बेटे सौरभ जैन से फोन पर बात की। सौरभ ने बताया कि वो तो दिल्ली में है, बिल्कुल ठीक है, ना कोई ऐसा मामला हुआ, ना वो गिरफ्तार हुआ है। फिर सरिता जैन को समझ में आया कि पैसे मांगने वाले दरअसल फ्रॉड हैं, ठग हैं और वो खुद ठगे जाने से बच गई।
सब इंस्पेक्टर का मेरे पास फ़ोन आया, वो कहते कि मैं थाने से बोल रहा हूँ, सब इंस्पेक्टर हूँ और आपके बेटे को हमने रेप केस में पकड़ा है, दोस्तों के साथ वो लड़की का रेप किया, उसका मर्डर कर दिया और आपका बेटा अब छूटेगा नहीं, आप हमें एक करोड़ रुपया दो। कह रहे जी अगर आपने एक करोड़ रुपया नहीं दिया तो आपके बेटे को फांसी हो जाएगी और वरना अगर आप दे देते हैं पैसे तो हम बच्चों से अलग करके उसको छोड़ देंगे, हम उनके बच्चों के साथ उसको फिर नहीं रखेंगे। और उन्होंने रोने की आवाज़ सुनाई मुझसे, कहते अपने बेटे से बात करो, तो वो कहता है कि जी मुझे मेरे मुझे मार रहे हैं, बहुत मार रहे हैं, मुझे पैसे दे दो, आप जो मांग रहे हैं आप पैसे दे दो, लेकिन मुझे छुड़ा लो यहाँ से।
सौरभ जैन ने खुद मां को फोन करके उनको अपने बिल्कुल ठीक ठाक होने का भरोसा दिलाया। उन्हें समझाया कि पैसे वाली जो कॉल आई है वो साइबर फ्रॉड्स ने की थी और वो उन्हें ठगना चाहते थे। सौरभ जैन ने इस बात की शिकायत मेरठ पुलिस में की है ताकि ये धोखेबाज पकड़े जा सकें।
मेरी माता जी के पास एक व्हाट्सएप की कॉल आई और उसने अपने आप को सब इंस्पेक्टर बताया। उसका चित्र भी एक अधिकारी का था जो उसके व्हाट्सएप पर था। उसने माता जी को कॉल करके ये बोला कि आपका बेटा पकड़ा गया है और एक नाबालिग लड़की के साथ बलात्कार किया है और उसकी हत्या की है। वो और उसके दोस्तों को हम लोगों ने अरेस्ट किया है। मैंने उनसे पूरी तरीके से बात की, माँ ऐसा कुछ भी नहीं है और आजकल ये स्वाभाविक है, बहुत चल रहा है ये फ्रॉड। हमने इस चीज़ की जानकारी हमारे मेरठ के एसपी क्राइम को दी और एक व्हाट्सएप पर ही मैंने उनको पूरी सूचना दी ताकि एफआईआर उसकी की जा सके।
अनामिका जैन की फैमिली तो इस साइबर ठगी का शिकार होने से बच गई, लेकिन मेरठ के ही लक्ष्य रस्तोगी इन डिजिटल फ्रॉडस्टर्स का शिकार बन गए। लक्ष्य रस्तोगी की मेरठ के सदर बाजार इलाके में एक दुकान है। एक दिन उनके पास व्हाट्सएप कॉल आया। व्हाट्सएप कॉल करने वाले ने सेना की वर्दी वाले शख्स की फोटो लगा रखी थी। कॉल करने वाले ने कहा कि वो एक आर्मी अफसर है और गिफ्ट करने के लिए बड़ी संख्या में गणेश जी की मूर्तियां खरीदना चाहता है। इसके बाद उसने लक्ष्य रस्तोगी से मोलभाव करना शुरू किया, मूर्तियों की कीमत तय की। फिर उस साइबर अपराधी ने लक्ष्य से कहा कि अपने अकाउंट से वो पांच, पांच रुपए भेजे ताकि वो अकाउंट कंफर्म करके मूर्तियों की पेमेंट कर सके। लक्ष्य रस्तोगी ने जैसे ही पांच रुपए ट्रांसफर किए, इसके बाद उनके खाते से धड़ाधड़ पैसे निकलने शुरू हो गए। देखते ही देखते लक्ष्य के अकाउंट से 44 लाख रुपए डेबिट हो गए।
लक्ष्य रस्तोगी ने समझदारी दिखाई और फौरन इसकी जानकारी मेरठ की साइबर पुलिस को दी। पुलिस जांच कर रही है। लक्ष्य रस्तोगी के खाते से जिस अकाउंट में पैसे गए थे उसे फ्रीज कराया गया। जांच के बाद पुलिस ने मेवात के साइबर गैंग से जुड़े यतेंद्र और जितेंद्र नाम के दो अपराधियों को गिरफ्तार किया। ये दोनों काफी दिनों से ऐसी डिजिटल ठगी का रैकेट चला रहे थे और ये जो पैसे मांगते थे वो एक बैंक कर्मचारी के खाते में ट्रांसफर हुए थे। पुलिस ने पुलिस ने दबिश दी तो वो फरार हो गया। हालांकि लक्ष्य रस्तोगी के खाते से निकाले गए 44 लाख रुपयों में से लगभग 17 लाख रुपए पुलिस ने जब्त कर लिए हैं, लेकिन अभी भी वो पैसे लक्ष्य को वापस नहीं मिल पाए हैं।
अ, मेरे को एक आदमी ने आर्मी ऑफिसर बन के फ़ोन करा और उन्होंने मुझसे कहा कि ऐसे मुझे हनुमान जी की गणेश जी की कुछ मूर्तियाँ चाहिए। तो उसके चलते उन्होंने मेरे से बात करी। उसके बाद उन्होंने मेरे से कहा कि हम आपके अकाउंट में पैसे ट्रांसफ़र करेंगे, तो उसके लिए आपको एक पाँच रुपये की ट्रांजेक्शन हमारे अकाउंट में करनी पड़ेगी, जिससे आपका अकाउंट ऑथेंटिकेट हो जाए। तो जब हमने वो करी तो उसके बाद ऑटोमेटिकली पैसे कटते गए कटते गए, तो अराउंड 44 लाख रुपीस के आसपास हमारे अकाउंट से डिडक्ट हो गए। तो हमने जैसे साइबर सेल में करी, पुलिस में करी और क्या नाम है सीपी ग्राम्स वगैरह में सब में शिकायत करी थी इस मैटर को लेकर। तो हमारे पुलिस ने अराउंड साढ़े सत्रह लाख रुपए के आसपास रिकवर करे हैं, recover in the sense freeze करे हैं। तो वो पैसे फ्रीज़ हुए हुए हैं, पर अभी तक हमारे अकाउंट में आए नहीं हैं। इसमें पुलिस ने, हमें ऐसा सुनने में आया कि पुलिस ने दो लोगों को अरेस्ट करा है।
मेरठ पुलिस ने ऐसी साइबर ठगी के सड़सठ मामले दर्ज किए हैं जिनकी जांच हो रही है। इनमें से ज्यादातर का कनेक्शन हरियाणा और राजस्थान में एक्टिव मेवात गैंग से मिलता है। मेरठ के एसएसपी विपिन ताड़ा ने कहा कि पुलिस के लिए साइबर ठगी की ये केस सॉल्व करना बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि ज्यादातर कॉल्स इंटरनेट के जरिए होती हैं। ऐसी कॉल्स ट्रेस करना मुश्किल होता है और जब तक शिकायत पुलिस तक पहुंचती है तब तक पैसा कई अकाउंट्स में ट्रांसफर कर दिया जाता है। इस तरह के भी कई मामले सामने आए हैं जिनमें बैंक के कर्मचारियों की भी ठगों की गैंग से मिलीभगत होती है। ऐसे में साइबर ठगी का केस क्रैक करना काफी डिफिकल्ट होता है। एसएसपी विपिन ताड़ा ने लोगों से अपील की कि अगर ऐसी ठगी और वसूली वाली कॉल उन्हें आए, अननोन नंबर से कॉल्स करके पैसे मांगे जाएं, तो डरने और घबराने की बजाय वो सीधे पुलिस को इसकी खबर दें। जितनी जल्दी पुलिस को जानकारी मिलेगी उतना ही अपराधियों के पकड़े जाने का चांस बढ़ेगा।
ऐसा आजकल एक नया साइबर क्राइम का मोडस ऑपरेंडाई आया है, जिसमें कि फ़ोन करके स्वयं को पुलिस अधिकारी या किसी एजेंसी का अधिकारी बता के और लोगों को भ्रमित किया जाता है और उनसे पैसे वसूल किए जाते हैं। आदमी दूर से इंटरनेट या वॉइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकॉल के माध्यम से कॉल करते हैं या नॉर्मल कॉल या व्हाट्सएप कॉल करते हैं, और क्योंकि जो अपराधी है वो सामने नहीं होता है तो इसीलिए इसमें जानकारी करना बड़ा कठिन होता है तकनीकी कारणों से भी, और इसमें कई एजेंसीज, कई सर्वर्स इन्वॉल्व होते हैं, कई इंटरनेट कंपनीज इन्वॉल्व होती हैं जिनसे हमें सूचना लेनी पड़ती है, डिटेल लेना पड़ता है, तो इसीलिए इसमें समय भी लगता है और तकनीकी रूप से इसमें कठिन भी होता है। परंतु ऐसे कई मामले हैं जिसमें कि पुलिस ने तत्परतापूर्वक कार्रवाई की है और अभियुक्तों को गिरफ्तार भी किया है, पैसे भी लौटाए हैं लोगों के। यदि किसी एजेंसी का अधिकारी बन के कोई व्यक्ति आपको फ़ोन करता है या वीडियो कॉल करता है, उसको आप तत्काल पुलिस को सूचित करें और सत्यापित होने पे ही अग्रिम कार्रवाई करें। कोई भी एजेंसी इस प्रकार से बाहर से गैर जनपद से आपको फ़ोन करके डायरेक्टली अप्रोच नहीं करती है। अगर कोई दिक्कत आती है आप पुलिस को सूचित करें। किसी के भी कहने पर अपने अकाउंट से कोई पैसा किसी अकाउंट में ट्रांसफ़र ना करें और इस प्रकार की धोखाधड़ी से सावधान रहें।
डिजिटल ठगी करने वालों के हौसले कितने बुलंद हो गए हैं, इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल पंजाब में सामने आया है। पंजाब में साइबर क्रिमिनल्स ने एक बड़े इंडस्ट्रियलिस्ट को मनी लॉन्ड्रिंग के केस में फंसाने की धमकी दी और चीफ जस्टिस की नकली कोर्ट में फर्जी पेशी कराकर उनसे सात करोड़ रुपए ऐंठ लिए। यह घटना एक एक अरब डॉलर से भी बड़ी कंपनी वर्धमान ग्रुप के चेयरमैन एसपी ओसवाल के साथ हुई। दो लोगों ने एसपी ओसवाल को व्हाट्सएप कॉल करके दावा किया कि वो सीबीआई के अधिकारी हैं और ओसवाल के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग का एक केस है, उनके खिलाफ गिरफ्तारी का वारंट है। दोनों ने एसपी ओसवाल से कहा कि इस मामले की जाँच खुद सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस डीवाई चंद्रचूड़ की निगरानी में हो रही है। दोनों ठगों ने बयासी बरस के एसपी ओसवाल से कहा कि उन्हें चीफ जस्टिस के कोर्ट में वर्चुअली पेश होना होगा। फिर उन्हें स्काइप के जरिए एक नकली सुप्रीम कोर्ट हियरिंग से जोड़ा गया। इस हियरिंग के बारे में ठगों ने एसपी ओसवाल से कहा कि खुद चीफ जस्टिस सुनवाई कर रहे हैं। हालाँकि स्क्रीन पर चीफ जस्टिस बने शख्स का चेहरा नहीं दिख रहा था। ठगों ने एसपी ओसवाल से कहा कि पूरे मामले की जाँच पूरी होने तक वो अपने अकाउंट के सारे पैसे सीक्रेट खातों में जमा करा दें, जो फ्रीज रहेगा। एसपी ओसवाल ने अपने बैंक अकाउंट से अलग-अलग खातों में सात करोड़ रुपए ट्रांसफर कर दिए। बाद में जब उन्हें ठगे जाने का एहसास हुआ तो ओसवाल ने पुलिस को इस मामले की जानकारी दी। पुलिस ने एसपी ओसवाल को ठगने वाले दो अपराधियों को गिरफ्तार कर लिया है। ये असम के रहने वाले हैं। ये दोनों अपराधी बंगाल में रहने वाले अपने कुछ साथियों के साथ मिलकर ठगी का इंटर स्टेट गैंग चला रहे थे। इस गिरोह के सात और लोगों की तलाश पुलिस को है। गिरफ्तारी के बाद पंजाब पुलिस ने उनके पास से सवा पांच करोड़ रुपए बरामद कर लिए हैं और अब उनके गैंग के दूसरे मेंबर्स की तलाश की जा रही है। यह साइबर ठगी का अब तक का सबसे बड़ा मामला है।
ਕਾਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਸੀਬੀਆਈ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰੀ ਦੱਸ ਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅ, ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਮਨੀ ਲਾਂਡਰਿੰਗ ਦਾ ਕੇਸ ਰਿਪੋਰਟ ਹੋਣ ਦਾ ਕਹਿ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਅ, ਡਰਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ Digital arrest ਯਾਨੀ Digital arrest ਉਹਨੂੰ ਘਰੇ ਹੀ ਅ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਕਮਾਂਡ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅਰੈਸਟ ਕਰਕੇ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲੋਂ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਅਲੱਗ-ਅਲੱਗ ਟ੍ਰਾਂਜੈਕਸ਼ਨਾਂ ਕਰਾ ਕੇ ਇੱਕ ਦੇ- 29 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਅ, ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਲਗਭਗ 7 ਕਰੋੜ ਰੁਪਈਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਕਰਵਾ ਲਿਆ ਸੀਗਾ। ਨਹੀਂ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ WhatsApp ਰਾਹੀਂ ਉਹਨਾਂ ਨਾਲ ਸੰਪਰਕ ਹੋਇਆ ਸੀਗਾ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਯਕੀਨ ਦਿਵਾਉਣ ਦੇ ਲਈ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਅ, ਅ, ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਫਰਜ਼ੀ ਅਧਿਕਾਰੀ ਬਣਿਆ ਸੀਗਾ ਉਹਨੇ ਸਕਾਈਪ ਰਾਹੀਂ ਵੀਡੀਓ ਕਾਲ ਵੀ ਕੀਤੀ ਸੀਗੀ ਓਸਵਾਲ ਸਾਹਿਬ ਨੂੰ ਤੇ ਜਿਹਦੇ ਕਰਕੇ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਉਹਨਾਂ ਤੇ ਜਲਦੀ ਯਕੀਨ ਕਰ ਲਿਆ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅ, ਇੱਕ ਫਰਜ਼ੀ ਲੈਟਰ ਤਿਆਰ ਕਰਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੱਕ ਅਰੈਸਟ ਵਾਰੰਟ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਈਬਰ ਠੱਗ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਨਾ ਜਿੰਨੀ ਇਹ ਇਹ ਇੱਕ ਰੈਕਟ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਗੈਂਗ ਵਿੱਚ ਕੰਮ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪ- ਪਹਿਲਾਂ ਵੀ ਪ੍ਰੈਸ ਨੋਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ, ਇੰਟਰ ਸਟੇਟ ਗੈਂਗ ਹੈ। ਹਰੇਕ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਆਪਣਾ ਇੱਕ ਰੋਲ ਹੁੰਦਾ ਉਸ ਟੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਫਾਈਨੈਂਸ਼ੀਅਲ ਦਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ ਅਕਾਊਂਟ ਹੋਲਡਿੰਗ ਨੂੰ ਮੈਨੇਜ ਕਰਨਾ ਹੁੰਦਾ, ਕਿਸੇ ਨੇ ਕਾਲ ਕਰਨੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਤੇ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਦੇਖੋ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅ, ਸਾਰੇ ਜਿਹੜੇ ਪਿਕਚਰ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਤੇ ਅਸੀਂ ਉਦੋਂ ਜਿਹੜਾ ਹੁਣ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਜ- ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਬੰਦੇ ਨੋਮੀਨੇਟ ਕੀਤੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗ੍ਰਿਫਤਾਰ ਕਰਕੇ ਜਿਵੇਂ ਹੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਟਰੋਗੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜੋ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਕਲੀਅਰ ਹੋ ਜਾਣਗੀਆਂ ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਵਿਅਕਤੀ ਦਾ ਅੱਗੋਂ ਕੀ ਰੋਲ ਸੀਗਾ।
आपको जानकर हैरानी होगी कि पिछले छह महीनों में सिर्फ उत्तर प्रदेश पुलिस के पास Cyber Fraud की उन्नीस हजार से ज्यादा शिकायतें आ चुकी हैं। डेढ़ सौ करोड़ से ज्यादा की ठगी हुई है। देश भर की बात करें, Cyber Fraud के केसेस की संख्या छह लाख से ज्यादा है। करीब एक हजार करोड़ रुपए ठगे जा चुके हैं। इन केसेस को सॉल्व करना पुलिस के लिए भी एक टेढ़ी खीर होता है, क्योंकि अपराधी दुनिया के किस कोने में बैठे हैं यह पता लगाना ही मुश्किल है। इसलिए सावधानी ही बचाव का सबसे आसान तरीका है। सबसे पहले बात अनजान नंबर से आने वाले फोन पिक करने से पहले सोचें। अगर फोन पर बात करने वाला खुद को पुलिस, सीबीआई, ईडी किसी भी एजेंसी का अफसर होने की बात करता है तो आप तुरंत सावधान हो जाइए। अगर वो आपके खिलाफ किसी केस की बात करता है, आपके परिवार के किसी मेंबर को किसी अपराध में पकड़ने की बात कहता है, आपको डिजिटली अरेस्ट करने की धमकी देता है, जेल भेजने की बात कहता है और फिर आपसे पैसे डिमांड करता है, तो आप पक्का मान लीजिए कि कोई आपको ठगने की कोशिश कर रहा है। लेकिन डरें बिल्कुल नहीं, घबराएं नहीं, क्योंकि Digital arrest जैसी कोई चीज, कोई व्यवस्था कानून में है ही नहीं। पुलिस आपको फोन करके थाने तो बुला सकती है, लेकिन कभी वीडियो कॉल पर आपको कोर्ट में पेश नहीं कर सकती, डिजिटली अरेस्ट नहीं कर सकती और आपसे पैसे तो कभी नहीं मांग सकती। इसलिए इस तरह की धमकियों से डरने के बजाय असली पुलिस को तुरंत खबर करें। जितनी जल्दी आप पुलिस को बताएंगे, अपराधियों को पकड़े जाने की संभावना उतनी ज्यादा बढ़ जाएगी। ऐसा करके आप खुद भी ठगी से बच सकेंगे, बच सकेंगे, दूसरों को भी बचा सकेंगे।
आगे बढ़ते हैं। आज महाराष्ट्र की एकनाथ शिंदे सरकार को एक बड़ी एम्बैरेसमेंट झेलनी पड़ी। आज महाराष्ट्र असेंबली के डिप्टी स्पीकर नरहरि झिरवाल सात आदिवासी समाज के विधायकों के साथ आरक्षण के मुद्दे पर विरोध करने के लिए मंत्रालय की बिल्डिंग में पहुँचे और मंत्रालय की बिल्डिंग की तीसरी मंजिल से दूसरी मंजिल पर लगे सेफ्टी नेट पर कूद गए। झिरवाल धनगर समाज को आदिवासी कोटे से आरक्षण देने का विरोध कर रहे हैं। उनकी मांग है कि पैसा कानून की तरह आदिवासियों की रुकी हुई भर्ती को बहाल किया जाए। इसे लेकर आज सुबह से ही आदिवासी विधायक मंत्रालय में धरने पर बैठे थे। झिरवाल की सेफ्टी नेट में कूदने के बाद कई विधायक भी सेफ्टी नेट में उतर गए और वहाँ नारेबाजी करने लगे। मंत्रालय में तैनात पुलिस वालों ने समझा बुझाकर इन विधायकों को इस सेफ्टी नेट से बाहर निकाला, लेकिन इसके बाद भी ये विधायक नहीं माने। ये लगातार मंत्रालय के गलियारे में प्रोटेस्ट करते रहे। पहले पुलिस अफसरों ने उन्हें समझाने की कोशिश की, फिर सरकार की तरफ से मंत्री गिरीश महाजन आए, उन्होंने विधायकों से बात की। महाजन ने कहा कि मुख्यमंत्री और डिप्टी सीएम उनकी मांगों को लेकर गंभीर हैं, उनसे बात करके कोई फैसला निकाला जाएगा।
विधायक और नरहरी साहब यहाँ बैठे हुए हैं। चर्चा होने के बाद आज ये विषय खत्म हो जाएगा। सभी विषयों पर सकारात्मक चर्चा हुई। मुख्यमंत्री और उप मुख्यमंत्री दोनों बैठे हुए हैं और चर्चा होने के बाद मुझे लगता है आज ये विषय खत्म हो जाएगा।
इसके बाद मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे से शिंदे ने प्रोटेस्ट कर रहे विधायकों से मीटिंग की। मुख्यमंत्री ने भरोसा दिलाया कि कोर्ट के फैसले को देखते हुए आदिवासी समुदाय की जो मांगे हैं उन्हें पूरा किया जाएगा। मुख्यमंत्री से मुलाकात के बाद विधायकों ने अपना धरना खत्म कर दिया। इस प्रदर्शन में सत्ता पक्ष और विपक्ष की पार्टियों के विधायक शामिल थे। नरहरि झिरवाल के अलावा अजीत पवार की एनसीपी के विधायक डॉक्टर किरण लहामते, बीजेपी के काशीराम पावरा, कांग्रेस के हीरामन खोसकर, बहुजन विकास अघाड़ी के राजेश पाटिल, शिंदे की शिवसेना के श्रीनिवास बनगा और बीजेपी के हेमंत सावरा इस प्रोटेस्ट में थे। मुख्यमंत्री से बातचीत के बाद विधायक किरण लहामते ने कहा कि वो काफी दिनों से प्रदर्शन कर रहे थे, सरकार उनकी बात सुन नहीं रही थी, इसलिए आज नरहरि झिरवाल ने यह कदम उठा लिया।
जब समाज के युवा इतने परेशान हैं तो उनके लिए तो कुछ तो करना पड़ेगा ना। हम ये करा, हमारी भी ऐसी कोई जीत नहीं थी कि करने का ये ऐसा होना माँगता है कि हम भी सरकार को परेशान नहीं करना मांगते, लेकिन जब सब बंद हो जाता है तो कुछ ना कुछ तो मार्ग खोज लेना चाहिए। जो आदिवासी क्षेत्र में पैसा क्षेत्र है, वहाँ की जो भी भर्ती होना है सत्रह सौ वर्ग पद की, तो वो हो नहीं रही थी। और हमने गांधी जयंती के पहले भी एक आंदोलन करवाया था, लेकिन आज तो फिलहाल उस पर जो निर्णय पे जाना चाहिए सरकार ने तो जा नहीं रही थी, इसलिए हम तंग हो गए थे। और जरवाल साहब और कुछ आमदार लोगों ने, एमएलए लोगों ने वहाँ नेट पर उतरने का साहस करा, आंदोलन करवाया। अभी मुख्यमंत्री महोदय ने निर्णय ले लिया है, जो अगर पैसा की भर्ती नहीं करने को मिली कोर्ट के निर्णय की वजह से, तो खुद वो जगह कॉन्ट्रैक्ट बेस पे भरवा लेंगे और जब कोर्ट का निकाल लगेगा, जो भी लगेगा, लेकिन ये बंदे जो भी जॉब को लग जाएँगे उनको नौकरी से, जॉब से नहीं निकालेंगे।
लेकिन विपक्ष को इस बहाने शिंदे और मोदी सरकार पर हमला करने का मौका मिल गया। शरद पवार की पार्टी के नेता विद्या चव्हाण ने कहा कि सरकार के लिए इससे ज्यादा शर्मनाक क्या हो सकता है कि डिप्टी स्पीकर और सत्ता पक्ष के विधायकों को भी मुख्यमंत्री से मिलने के लिए अप, जान, अपनी जान जोखिम में डालनी पड़े। विद्या चव्हाण ने कहा कि मामला मुख्यमंत्री के बस का है ही नहीं, आरक्षण की सीमा केंद्र सरकार ही बढ़ा सकती है, लेकिन एकनाथ शिंदे और अजीत पवार में इतनी हिम्मत नहीं है कि वो मोदी से ये बात कह सकें।
अध्यक्ष को आंदोलन करना पड़ रहा है, यानी अध्यक्ष मंत्रालय से वहाँ पर कूदता है जाली में, और ये सब मुझे लगता है ये सब स्टंटबाजी है और ऐसा करके कुछ होने वाला नहीं है। ना ही शिंदे, एकनाथ शिंदे जी की हिम्मत है, ना ही फडणवीस जी की हिम्मत है, ना ही अजीत दादा की हिम्मत है कि दिल्ली जाए और पीएम साहब को कहे, मोदी साहब को, कि हमारे राज्य में बहुत अस्वस्थता है, आरक्षण की मर्यादा 50 परसेंट से बढ़ाकर 75 परसेंट कीजिए और इसके लिए संसद में कायदा बनाइए। लेकिन तीनों उप मुख्यमंत्री, मुख्यमंत्री इनकी हिम्मत नहीं है और वो कुछ करना नहीं चाहते क्योंकि उनको मालूम है कि भाजपा आरक्षण के खिलाफ है।
कांग्रेस के नेता हुसैन दलवाई ने कहा कि बीजेपी तो आरक्षण विरोधी है, इसलिए अब आदिवासियों के साथ अन्याय कर रही है। चुनाव करीब है, इसलिए आदिवासियों का हक काटकर धनगर समाज को दिया जा रहा है।
मुख्यमंत्री जी आदिवासी का आरक्षण तोड़ना चाहते हैं और तोड़ के वो गडरिया समाज को देना चाहते हैं। गडरिया समाज को अगर आरक्षण चाहिए तो अलग तरह से दीजिए। आदिवासी जरा थोड़ा सा रिजर्वेशन के जरिए थोड़ा आगे आ रहा है, उसको कहां न कहां रोकना गडरिया समाज को, आदिवासी धनगर समाज को उस उनके आरक्षण में देना, ये बहुत उनके ऊपर अन्याय होगा। और मुख्यमंत्री जो आज ये इस तरह का खेल खेल रहे हैं वो बिल्कुल गलत है।
हालाँकि शिंदे गुट के मंत्री अब्दुल सत्तार ने बात संभालने की कोशिश की। उन्होंने कहा कि यह मामला राजनीति का नहीं है, क्योंकि इस आंदोलन में सारी पार्टियों के विधायक शामिल थे। आदिवासियों की चिंता सबको है।
वहाँ सत्ता भी है और विपक्ष भी है। वो जितने आदिवासी भाई अलग अलग पार्टियों से चुन के आए हुए हैं, लेकिन उनकी मांगनी के लिए वो सब एक इकट्ठा आए हैं और वो एक संगाते, कोई सत्ताधारी नहीं, कोई विरोधी नहीं है। वो दोनों भी सत्ताधारी और विरोधी दोनों मिलके ये जो जो आंदोलन है वो समाज का आंदोलन है, वो कोई पार्टी का नहीं है।
लेकिन महाराष्ट्र सरकार के एक और मंत्री और बीजेपी नेता सुधीर मुनगंटीवार ने अपनी नाराजगी छिपाई नहीं। डिप्टी स्पीकर नरहरि झिरवाल अजीत पवार की पार्टी के हैं। मुनगंटीवार ने कहा कि झिरवाल ने जो किया वो गलत है। संवैधानिक पद पर बैठे किसी शख्स को इस तरह का आचरण शोभा नहीं देता। अगर इन्हें किसी बात की शिकायत थी तो इस पर बात करके मामला सुलझाया जा सकता था।
संवैधानिक पद पे है, ऐसा उतर नहीं सकते, ऐसा उतरना गलत है। उपाध्यक्ष की जो पोस्ट है वो विधिमंडल में सीएम जहाँ स्थान पर बैठते हैं उससे ऊंचाई पे बैठते हैं। अगर उपाध्यक्ष ही ऐसी बात करेंगे तो हमारे संविधान के अमृत महोत्सवी वर्ष में सबके लिए चिंतन की बात है कि राजनीति को या हमारे चुनाव को देखते हुए मैं कुछ कर रहा हूँ, ये भावना से काम नहीं होना चाहिए। सरकार तो आदिवासी भाई बहनों के लिए सम्मान में मैदान में है, पूरी ताकत से एकनाथ शिंदे जी हमारे आदिवासी भाइयों के लिए लड़ रहे हैं। तो ऐसे समय में चर्चा संवाद करना, और यही हमारे उपाध्यक्ष जी ने विधानसभा में सब विधायकों को कहा था कि संवाद से चर्चा से आगे बढ़ना चाहिए, और खुद अगर ऐसा करेंगे तो मुझे लगता है उचित नहीं।
डिप्टी स्पीकर अपनी बात सरकार तक पहुँचाने के लिए मंत्रालय की तीसरी मंजिल से कूद जाएँ, अपनी ही सरकार के खिलाफ बीजेपी, एनसीपी और शिवसेना के विधायक प्रोटेस्ट करें, महायुति के विधायकों के साथ कांग्रेस का विधायक भी इस प्रदर्शन में शामिल हो, ये सारी बातें हैरान करने वाली हैं। राजनीति में ऐसा मेलजोल आजकल देखने को मिलता नहीं है, लेकिन अगर चुनाव सर पर हो तो कुछ भी हो सकता है। शेर और बकरी एक घाट पर पानी पी सकते हैं। महाराष्ट्र में इलेक्शन होने वाला है, आरक्षण का मुद्दा गर्म है। धनगर समाज को आदिवासियों के कोटे से आरक्षण दिए जाने का विरोध हो रहा है। जो आदिवासी विधायक हैं वो किसी भी पार्टी के हों, उन्हें भी चुनाव लड़ना है। चुनाव में जनता पूछेगी कि उन्होंने आरक्षण के मुद्दे पर क्या किया तो क्या जवाब देंगे। आज उसी जवाब को तैयार करने की कोशिश की गई। ये सिर्फ राजनीति है। वैसे महाविकास अघाड़ी में भी सब कुछ ठीक ठाक नहीं है। पिछले तीन दिनों से महाविकास अघाड़ी के नेता सीटों के बंटवारे पर बात कर रहे हैं, लेकिन अब तक कोई फॉर्मूला तय नहीं हो पाया है। शरद पवार इससे परेशान हैं। शरद पवार ने आज साफ साफ कह दिया कि सीटों का बंटवारा जल्द होना चाहिए क्योंकि वक्त निकलता जा रहा है। पवार ने कहा कि महाराष्ट्र में हवा महाविकास अघाड़ी के पक्ष में है, लेकिन सीट शेयरिंग में देरी से अघाड़ी को नुकसान हो सकता है, इसलिए फैसला जल्द से जल्द होना चाहिए ताकि उम्मीदवारों को कैंपेन करने का पूरा वक्त मिल पाए। लेकिन इस बीच एक नई मुसीबत आ गई।
ओबीसी, ओवैसी की पार्टी को महाविकास अघाड़ी में एंट्री दी जाए या नहीं, इसको लेकर विवाद हो गया है। ओवैसी की पार्टी ने शरद पवार की एनसीपी और कांग्रेस को चिट्ठी लिखकर महाविकास अघाड़ी के साथ मिलकर चुनाव लड़ने की इच्छा जाहिर की है, लेकिन उद्धव ठाकरे की शिवसेना ओवैसी को साथ लेना नहीं चाहती, इसलिए मामला फंसा हुआ है। आज संजय राउत ने खुलकर कहा कि अघाड़ी में पहले ही कई पार्टियाँ हैं, सीट शेयरिंग को लेकर उनके बीच ही बात नहीं बन पा रही है, ऐसे में एक नई पार्टी को एडजस्ट करना मुश्किल होगा। फिर भी इस मामले में आखिरी फैसला शरद पवार से बात करके लिया जाएगा।
शिवसेनेची भूमिका स्पष्ट आहे.
गठबंधन को लेकर शिवसेना की भूमिका स्पष्ट है। महाविकास अघाड़ी में पहले से ही बहुत सारी पार्टियों की भीड़ है। कांग्रेस, एनसीपी और शिवसेना, ये तीनों प्रमुख पार्टियाँ हैं। इसके अलावा सीपीआई और सीपीआईएम दोनों ही गठबंधन में हैं। शेतकारी कामगार पक्ष है। मुस्लिम समाज का नेतृत्व करने के लिए समाजवादी पार्टी है, रिपब्लिकन पार्टी है, इसलिए अब किसी भी नए दल को इसमें जगह देना मुश्किल है। इस मामले को लेकर शरद पवार ने अभी अपनी भूमिका साफ नहीं की है। उनसे चर्चा करके हम कोई फैसला लेंगे।
भूमिका घेतली असेल.
इस मामले में फिलहाल शरद पवार की पार्टी और कांग्रेस संभल कर बोल रहे हैं। विद्या चौहान ने कहा कि फैसला तो तीनों पार्टियों का हाईकमान ही करेगा, लेकिन अगर सिर्फ मुसलमान वोट की बात है तो उसके लिए तो समाजवादी पार्टी पहले से ही अलायंस में है।
ये सब निर्णय जो है वो पार्टी लेवल के वरिष्ठ नेता बैठ के ही तय करेंगे कि किसको कौन सी पार्टी को अपने साथ लेना है, कौन सी नहीं। उन्होंने कहा है कि पहले ही यहाँ तीन पार्टियों में टिकट बंटवारे में नाराजगी हो रही है या थोड़ा ये हो रहा है कि भाई किस, किसको कितने सीट्स मिलना चाहिए। अभी एमआईएम आता है तो उनको कितनी सीट देनी चाहिए, किस तरह से देनी चाहिए, ये निर्णय ऊपर के जो लोग हैं, यानी हमारे हर एक राष्ट्रवादी पार्टी के पवार साहब है, जयंत पाटिल साहब है, कांग्रेस के लोग हैं और शिवसेना के लोग हैं, वो बैठ के तय करेंगे क्या करना है क्या नहीं।
आपकी पार्टी को लगता है कि वो आना चाहिए क्योंकि वो कह रहे कि अगर मुस्लिम वोटों का बंटवारा रोकना है तो हमें साथ में लीजिए, हम थोड़ा सीटें एडजस्ट करेंगे।
नहीं, लेकिन हमारे साथ समाजवादी पार्टी भी है तो समाजवादी पार्टी के साथ चर्चा करके ये निर्णय ले सकते हैं।
महाविकास अघाड़ी के नेताओं के रिएक्शन से एआईएमआईएम नाराज है। वारिस पठान ने कहा कि उनकी पार्टी ने तो यह फैसला मुसलमान वोटों के बंटवारे को रोकने के लिए किया था, लेकिन अगर अघाड़ी के नेता ऐसा नहीं चाहते तो वो अकेले भी चुनाव लड़ने के लिए तैयार हैं। वारिस पठान ने कहा कि कांग्रेस और एनसीपी ने उनसे प्रस्ताव मांगा था, उन्होंने प्रस्ताव दे दिया। अब सोचना उन्हें है कि वो एआईएमआईएम के साथ मिलकर लड़ेंगे या उसके खिलाफ लड़ेंगे।
टालने वाली बातें हैं, जिसकी अगर नीयत साफ है ठीक है, साथ में आइए, बैठिए, बात करिए, जो भी है, और ये करिए ना। टिकट देने में क्या हर्ज है आपको, एक कॉम्प्रोमाइज करिए, साथ के अंदर जो भी होता है वो बात करना चाहिए ना इन लोगों को, तो पहल तो करनी चाहिए ना। अब इसी तरह बोलेंगे और फिर हम खड़े हो जाएंगे लड़ने के लिए, तो फिर उनको तकलीफ हो जाती है पूरी तरह, तो हम तो लड़ेंगे ना। अब इनका तो ऐसा है कि हमारे साथ आना नहीं, चुनाव लड़े तो बी टीम है, सी टीम है। हमने हमेशा से कहा है कि हमारी मंशा, एम, इंटेंशन यही है कि किसी भी तरह हम भाजपा को हराएं, तो इसलिए हम चुनाव लड़ रहे हैं। तो हमने कहा महाविकास आघाड़ी है, महाविकास आघाड़ी को हमने ऑफर किया कि ठीक है चलिए साथ में आइए, कंधे से कंधा मिलाकर लड़ेंगे, बीजेपी को हराएंगे। तो हमारे पार्टी के जो महाराष्ट्र के प्रेसिडेंट हैं इम्तियाज भाई, उन्होंने एक लेटर लिखा है उनको, लेकिन वो लेटर के अंदर है कि इतनी सीटें हैं, कॉन्स्टिट्यूएंसी है, दीजिए हमको भी, साथ में मिलकर लड़ेंगे और हराएंगे उनको। अब उनकी तरफ से अगर कोई रिप्लाई नहीं आ रहा तो हम क्या समझे।
वारिस पठान दावा कर रहे हैं कि उन्होंने अलायंस का प्रस्ताव अघाड़ी की पार्टियों को भेजा है, लेकिन नाना पटोले और सुप्रिया सुले दोनों ने इस बात से इनकार किया। नाना पटोले आज कोल्हापुर में थे। जब उनसे एआईएमआईएम के प्रपोजल के बारे में पूछा गया तो उन्होंने कहा कि उनके पास ऐसा कोई प्रस्ताव नहीं आया है।
महाविकास आघाड़ी में महाविकास आघाड़ी में एमआईएम भी शामिल होना चाहती है, लिखित प्रस्ताव मांगा गया था, क्या ख्याल है आपका? हमारे पास ऐसे।
महाराष्ट्र में कुल 288 सीटें हैं। उद्धव ठाकरे, शरद पवार, नाना पटोले तीनों चाहते हैं कि उनकी पार्टियों को ज्यादा से ज्यादा सीटें मिलें। इसके बाद एंटी बीजेपी वोटों में बंटवारे को रोकने के लिए समाजवादी पार्टी, शेतकारी कामगार पक्ष, रिपब्लिकन पार्टी और लेफ्ट ये भी हैं। इन पार्टियों को भी एडजस्ट करना होगा। अब ऊपर से असदुद्दीन ओवैसी ने महाविकास अघाड़ी में शामिल होने की इच्छा जता दी है और साथ में 28 सीटों की लिस्ट भी रख दी है जिस पर वो अपने कैंडिडेट उतारना चाहते हैं। अब अगर 28 सीटें ओवैसी की पार्टी को दे देंगे तो फिर एनसीपी, कांग्रेस और उद्धव ठाकरे की शिवसेना के लिए कितनी सीटें बचेंगी? इसलिए उम्मीद तो कम ही है कि ओवैसी को महाविकास अघाड़ी में एंट्री मिलेगी। आइए अब आपको खबर देते हैं बंगाल से। आज पश्चिम बंगाल के नॉर्थ 24 परगना में बीजेपी के नेता और बैरकपुर से पूर्व लोकसभा सांसद अर्जुन सिंह के घर पर बमों से हमला हुआ, फायरिंग हुई। अर्जुन सिंह का आरोप है कि आज सुबह सुबह कुछ लोग उनके घर के पास आए, उन्होंने पहले पत्थरबाजी की, फिर कई राउंड गोलियां चलाई और उसके बाद बम फेंके। अर्जुन सिंह ने खुद इस हमले का वीडियो शूट किया है। उनका आरोप है कि उनके घर पर हमला तृणमूल कांग्रेस के पार्षद के बेटे नमित सिंह के इशारे पर हुआ। अर्जुन सिंह ने कहा कि जिस वक्त उनके घर पर हमला हुआ, कुछ पुलिस वाले वहां पर मौजूद थे। गुंडों ने 15 बम फेंके, दर्जनों राउंड फायरिंग की, लेकिन पुलिस बस देखती रही। इसके बाद पुलिस वालों ने हमलावरों को भगाने की कोशिश की तो उन लोगों ने पुलिस वालों के साथ भी धक्का मुक्की की।
सुबह सुबह ठीक नौ बजे के करीब में मैं सोया हुआ था, तब तक बहुत जोर से आवाज आने लगा। तो नीचे आया, देखता गोली अंधाधुंध फायरिंग हो रही है, ईंट पत्थर चल रहा है, देखेंगे नीचे बहुत ईंट पत्थर पड़ा हुआ। तब मैंने उन लोगों को चेज किया। चेज करने के बाद गोली वोली चला रहे थे, फिर बम भी चला रहे थे, तो एक स्प्लिंटर मुझे लगा भी। महत्वपूर्ण बात यह है कि पुलिस की उपस्थिति में हमला हुआ। एक आध पुलिस वालों को धक्का भी उन लोगों जो चेज करने की कोशिश किया तो उनको धक्का भी दिया सब। पुलिस को साथ में रहकर ये अटैक किया गया कि पुलिस उनको प्रोटेक्ट करेगी, अगर हम उसका रिएक्ट करेंगे तो पुलिस बीच में प्रोटेक्ट करेगी और उनको किसी भी तरह से माने सेफ पैसेज दे के निकालेगी। तो ममता बनर्जी के पैर के नीचे से जमीन खिसक चुकी है। इसका, इसका काउंटर क्या होगा? इसका काउंटर ममता बनर्जी और उनके जो, अ, किचन कैबिनेट ने उनको ये समझाया होगा कि भैया अब हमला करो, डराओ धमकाओ।
सत्ताधारी पार्टी का लोग ही आपके ऊपर हमला किया।
हाँ, वो तो सत्ताधारी के वो काउंसिलर का बेटा है, लोकल नमित नाम है, काउंसिलर का बेटा है, और बाद बाकी सब रोहिंग्या लोग थे।
अर्जुन सिंह ने तृणमूल कांग्रेस की पार्षद सुनीता सिंह के बेटे नमित पर इस हमले का इल्जाम लगाया है। नमित तो सामने नहीं आए, लेकिन उसकी मां सुनीता सिंह ने साफ-साफ कहा कि जो कुछ हुआ वो अर्जुन सिंह ने खुद कराया है। अर्जुन सिंह ने खुद पर बम और गोलियां चलवाई। सुनीता सिंह ने कहा कि उनके पति की हत्या भी अर्जुन सिंह ने करवाई थी। अब वो उनके बेटे पर झूठे इल्जाम लगाकर उसे फंसाने की कोशिश कर रहे हैं। हालांकि अब पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है, लेकिन तृणमूल कांग्रेस के नेता कुणाल घोष ने कहा कि इस मामले से टीएमसी का कोई लेना देना नहीं है, ये अर्जुन सिंह का पर्सनल मैटर है। उसी चक्कर में गोली बम चले, टीएमसी का नाम बेवजह घसीटा जा रहा है।
देखिए, इसके साथ टीएमसी का कोई संपर्क नहीं है, ये पॉलिटिकल मैटर नहीं है। और अर्जुन सिंह जी किस तरह पॉलिटिक्स करते हैं ये सब लोग जानते हैं। ये उनका लोकल प्रॉब्लम्स है। वो वहाँ पे भाजपा में वो पुराना भाजपा वर्सेस तत्काल भाजपा, कई सारे केमिस्ट्री वहाँ पर है। इसमें जो बोलना है हमारा एमपी पार्थ भौमिक, एमएलए सोमनाथ सैम वो एक्सप्लेन कर दिया है। इसके साथ तृणमूल कांग्रेस किसी तरह कोई संपर्क नहीं है।
वैसे अर्जुन सिंह भी कोई दूध के धुले नहीं है, उनकी छवि भी एक दबंग की छवि है, लेकिन वो पूर्व सांसद हैं, इलाके के पुराने नेता हैं, इसलिए अगर उन्हीं के घर पर फायरिंग होती है, बम फेंके जाते हैं, तो आप समझिए कितना बड़ा मामला है। इसकी जांच होनी चाहिए और हकीकत सामने भी आनी चाहिए। इस बार आपकी अदालत में रजत जी के मेहमान हैं आचार्य प्रमोद कृष्णम।
प्रमोद कृष्णम कालकी धाम के प्रमुख हैं, तीस साल तक कांग्रेस पार्टी में रहे, अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के मुरीद हैं। रजत जी ने पूछा कि यह बदलाव कैसे आया? प्रियंका गांधी का करीबी होने के बाद भी उन्हें कांग्रेस क्यों छोड़नी पड़ी? वो राहुल गांधी को इतना कोसते क्यों हैं? रजत जी के तीखे सवालों से परेशान होकर शो के दौरान आचार्य प्रमोद कृष्णम ने हाथ जोड़ लिए। आचार्य प्रमोद कृष्णम के साथ आपकी अदालत का यह बेहद इंटरेस्टिंग शो आप देख पाएंगे कल रात दस बजे।
आचार्य जी, आप एक तरफ नरेंद्र मोदी की बात करते हैं, सनातन धर्म की बात करते हैं, भगवान कल्कि की बात करते हैं, दूसरी तरफ आप कहते हैं नबी हमारे हैं, हम उनके हैं। बत्तीस साल आपकी राजनीति में पहचान रही कांग्रेस के नेता के तौर पर, लेकिन आपने पीठ में छुरा घोंप दिया। राहुल गांधी ने जब भारत जोड़ो यात्रा निकाली, उस पर प्रियंका जी गई थी और दोनों कितने प्यार से गले मिलते हुए दिखाई दे रहे थे। इतना प्यार है, इतना मोहब्बत है, आप कह रहे हैं कि वो उनको रोकते हैं आगे बढ़ने से। गधे चिल्लाने लगे। अब ये कोई संतों की भाषा थोड़ी है।
आपकी अदालत शनिवार रात दस बजे।
आज अरविंद केजरीवाल ने मुख्यमंत्री का सरकारी बंगला छोड़ दिया। केजरीवाल आज अपने माता-पिता और अपनी वाइफ के साथ मुख्यमंत्री आवास से निकले। चीफ मिनिस्टर हाउस के स्टाफ से उन्होंने मुलाकात की। इसके बाद उनकी वाइफ सुनीता केजरीवाल ने घर की चाबी एक सरकारी अफसर को हैंडओवर की और केजरीवाल पूरे परिवार के साथ अपने नए घर की तरफ रवाना हो गए। अब केजरीवाल का नया पता होगा पांच नंबर बंगला, फिरोज शाह रोड। यह सरकारी बंगला आम आदमी पार्टी के राज्यसभा सांसद अशोक मित्तल को अलॉट हुआ है। अशोक मित्तल ने ही इस बंगले में केजरीवाल का स्वागत किया, लेकिन उसी वक्त बीजेपी के नेता विजय गोयल भी अपने सपोर्टर्स के साथ वहां पहुंच गए और केजरीवाल के खिलाफ प्रोटेस्ट करने लगे। विजय गोयल ने कहा कि केजरीवाल का सरकारी बंगले का मोह छूट ही नहीं रहा है। पहले शीश महल में रहते थे, उसे छोड़ा तो अब लुटियंस दिल्ली के बंगले में पहुंच गए। विजय गोयल ने कहा कि दिल्ली के लोग तमाम परेशानियों से जूझ रहे हैं, लेकिन केजरीवाल को सिर्फ बंगलों की पड़ी है, बंगला बंगला खेल रहे हैं।
अरविंद केजरीवाल केवल बेघर नहीं हुए हैं जी, अपने कर्मों से वो जेल में भी चले गए थे और जेल में उनको अच्छा घर मिला हुआ था जाके, किंतु उन्होंने ही जोर लगाया कि किसी तरह से मेरी बेल हो जाए, बेल हो जाए, बेल हो जाए। अब बेल हो गई तो अब समझिए कि वो शीश महल में रहने में कतरा रहे हैं, इसलिए उनको डर लग रहा है। वो कहते थे मेरे को कार्यकर्ता अपने घर में रहने के लिए बुला रहे हैं, तो एक कार्यकर्ता कार्यकर्ता के घर में क्यों नहीं रह सकता। पहले करोड़ों रुपए के शीश महल में रहते थे और अब कार्यकर्ताओं की रिक्वेस्ट को ठुकरा कर वो यहाँ पर लुटियन जोन के अंदर सरकारी बंगले के अंदर जो कि सांसद को एक आवंटित है उसके अंदर कब्जा करके रहने के लिए आए हैं। बिना सुख सुविधाओं के अब रह नहीं सकते। ये वो केजरीवाल नहीं है जो अन्ना हजारे के साथ निकले थे, ये वो केजरीवाल है कि दिल्ली सड़कों में गड्ढों से बेहाल हो रही है, दिल्ली त्राही त्राही कर रही है, किंतु वो बंगला बंगला खेल रहे हैं।
विजय गोयल को आम आदमी पार्टी के सांसद संजय सिंह ने जवाब दिया। उन्होंने कहा कि ऐसे कई नेता हैं जिनकी कुर्सी चली जाती है, लेकिन वो सरकारी बंगला नहीं छोड़ते। केजरीवाल ने तो बिना किसी के कहे मुख्यमंत्री का पद भी छोड़ा और सरकारी बंगला भी छोड़ दिया, इसलिए बीजेपी इस पर बेवजह सियासत कर रही है।
खाली आरोप के लिए आरोप लगाना, सिर्फ मजाक उड़ाना, ये हमेशा ठीक प्रवृत्ति नहीं है, अच्छी बात नहीं है ये। केजरीवाल साहब ने और हम सब ने बार बार ये कहा था, वो आवास मुख्यमंत्री का है, मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दे दिया, उस आवास को उन्होंने छोड़ दिया, त्याग कर दिया। लोग तो अपने बंगलों से, घरों से, सुविधाओं से वर्षों वर्षों चिपके रहते हैं। ऐसे ऐसे नेता मैं जानता हूं, नाम नहीं लूंगा किसी का। तो भाजपाइयों से कहिए, प्रधानमंत्री जी अगर तैयार हो तो मैं अपना घर खाली कर देता हूं, आके रहे वहां पे।
अरविंद केजरीवाल तो बड़े सरकारी बंगले में शिफ्ट हो गए, लेकिन अब सबसे बड़ा सवाल यह है कि दिल्ली की नई मुख्यमंत्री आतिशी सिंह मुख्यमंत्री आवास में शिफ्ट होंगी या नहीं। इस बार आपकी अदालत में रजत जी के मेहमान हैं आचार्य प्रमोद कृष्णम। प्रमोद कृष्णम वैसे तो कल्कि धाम के प्रमुख हैं, कट्टर सनातनी हैं, लेकिन बातें राजनीति की करते हैं। संन्यास लेने से पहले, राजनीति में आने से पहले प्रमोद कृष्णम ने क्या-क्या किया, भागकर मुंबई क्यों गए, मोनिका बेदी और राधे मां के बारे में वो क्या को क्या सोचते हैं, ये सारे राज आपकी अदालत में खुले। प्रमोद कृष्णम के साथ आपकी अदालत का एक खास शो आप देखेंगे कल रात 10 बजे।
प्लीज वेलकम आचार्य प्रमोद कृष्णम। जवानी के दिनों में घर से भाग गए थे, मुंबई चले गए थे हीरो बनने के लिए।
रजत जी, एक्टर तो सभी बनना चाहते हैं। जिसे आप जैसा डायरेक्टर मिल जाए वो फिर एक्टर बन जाता है, और जिसे आप जैसा डायरेक्टर नहीं मिलता।
आपने घर फूंक के तमाशा देखा, घर का काफी सारा पैसा फिल्मों में लगवाया।
आई मौज फकीर की दिया झोंपड़ा फूंक।
धर्मगुरु और राजनेता आचार्य प्रमोद कृष्णम आपकी अदालत में शनिवार रात 10 बजे।
और मैं आपको एक बार फिर से याद दिला दूं कि इस बार आपकी अदालत में रजत जी के मेहमान हैं आचार्य प्रमोद कृष्णम। आचार्य प्रमोद कृष्णम पहले सर्वधर्म समभाव की बात करते थे, लेकिन आजकल सनातन का परचम लहरा रहे हैं। रजत जी ने उनसे पूछा कि आजकल इतना बदलाव कैसे आया, तो आचार्य प्रमोद कृष्णम ने किस अंदाज में जवाब दिया, इसकी एक झलक आपको दिखा देता हूं।
सनातन और भारत को अलग नहीं किया जा सकता है। रजत जी, मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री राम जिस समय लंकाधिपति अहंकार में चूर महाराज सम्राट दशानन की नाभि के अंदर अग्नि बाण चलाते हैं और उस अहंकार की लंका को ध्वस्त कर देते हैं, तब सनातन जागृत होता है।
योगीराज भगवान श्री कृष्ण जिस समय कुरुक्षेत्र के मैदान में रथ पे खड़े होकर के शंखनाद करते हैं और अधर्म का नाश करने के लिए और धर्म की पुनर्स्थापना करने के लिए उद्घोष करते हैं, तब सनातन जागृत होता है। रजत जी, छत्रपति शिवाजी महाराज पूरा जीवन का संघर्ष स्वीकार करते हैं, लेकिन औरंगजेब के सामने सर झुकाना स्वीकार नहीं करते, तब सनातन जागृत होता है। और रजत जी, महाराणा प्रताप घास की रोटी खाना स्वीकार करते हैं, घास की रोटी खाना स्वीकार करते हैं, लेकिन अकबर के सामने सजदा नहीं करते, तब सनातन जागृत है। और गुरु गोविंद सिंह जी महाराज, गुरु गोविंद सिंह जी महाराज के बच्चों को दीवार में चुनवा दिया जाता है, पूरे जीवन का सर्वोच्च न्यौछावर हो जाता है, लेकिन सनातन से समझौता नहीं करते, तब सनातन जागृत होता है। एक भगवा संन्यासी विवेकानंद शिकागो की धरती पर जब विश्व बंधुत्व का उद्घोष करता है, तब सनातन जागृत होता है। एक गरीब घर में पैदा हुआ व्यक्ति, चाय वाले के घर में पैदा हुआ व्यक्ति व्यक्ति भारत के प्रधानमंत्री के रूप में 500 साल के संघर्ष को खत्म करके जब राम मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा करता है, तब सनातन जागृत होता है, तब सनातन जागृत होता है।
आपकी अदालत में आचार्य प्रमोद कृष्णम का जोश देखने वाला था। उन्होंने सनातन धर्म की बात की, भारत माता की जय के नारे लगाए और फिर यह भी बताया कि वो पैगंबर मोहम्मद साहब की शान में गीत क्यों गाते हैं, नबी को अपना क्यों बताते हैं। लेकिन जब रजत जी ने आचार्य जी से उनकी जवानी के किस्से याद दिलाए, पुराने राज जनता के सामने खोल कर रख दिए, तो पहले आचार्य जी भी शर्मा गए, लेकिन उसके बाद खुलकर बताया कि हीरो बनने मुंबई गए थे और फिर उन्होंने गाने लिखे, फिर साधु कैसे बने, संन्यासी होते हुए नेतागिरी का रोग कैसे लग गया, ये सारी बातें आप खुद सुन पाएंगे आपकी अदालत में आचार्य प्रमोद कृष्णम से कल रात 10 बजे।
Please welcome Acharya Pramod Krishnam.
कि महकी हुई ये जुल्फें महफिल पे छा रही हैं, जालिम तेरी अदाएं दिल को लुभा रही हैं। ये, ये, ये 40 साल पुराना प्रमोद कृष्णम है, अब का मत समझ लेना।
आपकी अदालत शनिवार रात 10 बजे।